वानिंग इनेलास्टिक कुलीजन इन वान डिमेंशन ओवड़ा कुलीजन जेजदे विच मोमेंटम है जड़ी कॉंसेंट रहेगी कंजब रहेगी बट कनेटिक एनर्जी जड़ा उसा कुछ लॉस होएगा वो कंजब नहीं रहेगी ओवड़ा इस सिस्टम नों कहांगे कुली टीज ए एंड बी एडा मास है के एंबन बीदा मास है के एंडू दू दोनों सेम स्टेट लाइन विद्ध विलोस्टिए यूवन एड जू टू लॉस्टिए जना मूव कर रहे हैं ठीक है दो जड़ियों बोड़ियां है है डाउन क्लीजन करनी है क्लीजन तो बाद ओना द फ्लस M2 U2 इस एक एंड बन V1 प्लस M2 V2 ठीक है अपका किता से के विलोस्टिए ओफ सेपरेशन ओकी सी V2 माइनस V1 किता सी विलोस्टिए अप्रोच U1 माइनस U2 इनी लास्टी कोलीजन देविच विलोस्टिए ओफ सेपरेशन है के जड़ा ओस्मालर होएगा देनाड़ों ठीक है तो कॉफिशेंट ओफ रेजिट्यूशन की है इस एक विटू माइनस वीवन अपाउन यूवन माइनस यूटू ते वीटू दी वैली कैलकुलेट करांगे वीवन प्लस E इन्टू यूवन माइनस यूटू यूटू यह वाली जड़ी वीटू दी वै प्लस यूटू वाली टर्म्स आपब वीवन दी वैल्यू कैलकुलेट करांगे ठीक है अगर एस दे विचो फेर वीवन नों अलिमीनेट करिए देन वीटू दी वैली आजेगी M2 माइनस E M1 U2 प्लस 1 प्लस E M1 U1 अपॉन M1 प्लस M2 V1 दे वीटू दोना दिया जड़ी वैल्यू जड़ी वैल्यू है फाइनल विल्यूसरी दी वैल्यू आफ्टर कुलीजन तो बाद दोना दी कैलकुलेट होगी हूं जड़ा कुलीजन हैगा वो इलास्टिक हो सकता है जड़ी परफेक्टली इनलास्टिक हो सकता है कुलेजन दा नेचर हो सकता है कुछ भी एकक एक कुलेजन इलास्टिक है ठीक है इलास्टिक कुलेजन दे ले ए दी वैल्यू वन प्लस M2 u1 plus 2m2 u2 upon m1 plus m2 and v2 is equals to m2 minus m1 plus 2m1 u1 upon m1 plus m2 second is jodho collision perfectly inelastic is inelastic collision देली ed value नो 0 set करांगी दोनी question देविछ then b1 is equals to m1 u1 plus m2 u2 upon m1 plus m2 and v2 is equals to m1 u1 plus m2 u2 upon m1 plus m2 इसले देली special case rise हो रहे है jodho dunno bodies are mass same है m1 m2 is equals to m देकोल है and b1 दी value आएगी m1 m2 नो m set करांगी then v1 दी value आजगी 1 minus e into u1 plus 1 plus e into u2 upon 2 similar way दे नाल v2 दी value आजगी 1 plus e into u1 plus 1 minus e into u2 upon 2 ओस्तो बाज second special case की है jodho second body target body है jodhi rest position दे प्रे u2 दी value 0 है u2 दी value 0 पुट करांगी v1 दी beautiful निया equation दे विचे then v1 is equals to m1 minus e m2 upon m1 plus m2 into u1 and b2 दी value आएगी 1 plus e into m1 u1 upon m1 plus m2 ओसे लिए फिर अगेन जो target body rest होती है फिर 2-3 case से rise हो रही है फिर्स है कि जो दो दो दुन नो body दा mass equal है m1 नो m2 दे खो लिखांगे then v1 दी value आएगी 1 minus e upon 2 into u1 v2 दी value आएगी 1 plus e into u1 upon 2 second case rise की हो रहे है jodho mass है कि target body दा ओ निग्लीजिबल होएगा as compared to that of incident body m2 less than less than m1 then v1 is equals to u1 दे खोला रहे and v2 is equals to 1 plus e into u1 दे खोला है second third है जो दो mass है कि incident body दा ओ निग्लीजिबल है as compared to target body means m1 दी value less than less than है कि m2 दे नाड़ो then v1 is equals to minus e into u1 and v2 is equals to 1 plus e into m1 upon m2 into u1 approximately equal to 0 लिख सकती है ओस्तर नेक्स है कि loss of kinetic energy in an elastic collision in elastic collision दे विचे जड़ी kinetic energy हो दा कुछ ना कुछ पार्ट loss हो रहे है v1 दे v2 final velocity value आपा calculate किती सी kinetic energy है गिये दोन्नों bodies दी before collision 1 by 2 m1 into u1 square plus 1 by 2 m2 u2 square collision तो बाद है गिये 1 by 2 m1 v1 square plus m2 plus 1 by 2 m2 into v2 square दोन्नों दे विचे आपा किया initial minus before collision minus after collision करदांगी दोन्ना दा देन loss in kinetic energy हो जगी देन ओस्तर नोट करांगे delta t देना delta t is equals to 1 by 2 into m1 u1 square plus m2 u2 square minus m1 v1 square plus m2 v2 square ये बली टर्मनों multiply करांगे ते divide करांगे m1 plus m2 देना then delta t is equals to 1 by 2 into m1 plus m2 into m1 plus m2 into m1 u1 square plus m2 u2 square minus m1 plus m2 into m1 v1 square plus m2 v2 square ठीक है ओसे बली जड़ी टर्म है गिया m1 plus m2 m1 u1 square plus m2 u2 square इसनों स्वालब करांगे पहला इसनों multiply करांगे multiply करांगे ये तो डेकोले किया arrange करके आज़ेगी m1 into u1 plus m2 u2 the whole square plus m1 m2 into u1 minus u2 the whole square similar way ना ये वली जड़ी टर्म है गिया उसनों अपपन करांगे उसनों range करके लिख सकते है m1 v1 plus m2 v2 the whole square plus m1 m2 into v1 minus v2 the whole square e the value तो डेकोल की है गया v2 upon v2 minus v1 upon u1 minus u2 देकोले then v2 minus v1 the value आज़ेगी e into u1 minus u2 scaring करांगे दोनों side then v2 minus v1 square is request to e square into u1 minus u2 the whole square v2 minus v1 the whole square नों लिख सकते है v1 minus v2 the whole square is request to e square into u1 minus u2 the whole square conservation हों momentum की इसी m1 v1 plus m2 v2 is request to m1 u1 plus m2 into u2 थीक है ये बली एंगे जड़िया occasions है गी है वो यूस करके ये इस occasion दे बीच पुट करांगे values ये ये बीच दे बीच then m1 plus m2 into m1 v1 square plus m2 v2 square is request to m1 in m1 v1 square is request to m1 as जगांगे m1 u1 plus m2 u2 the whole square plus एवली जगाते लिखांगे m1, m2 as it is v1 minus v2 the whole square दी जगाते e square into u1 minus u to the whole square then equation बन जगी plus e square into m1, m2, u1 minus u to the whole square ठीक है, एवली जड़ी values है गी है एवली value ते एवली equation the value, एसनों use करके आवली जड़ी equation है उसनों लिखांगे delta t is equals to 1 upon 2 m1 plus m2 into m1, u1 plus m2, u to the whole square plus m1, m2 into u1 minus u to the whole square minus m1, u1 plus m2, u to the whole square minus e square m1, m2 into u1 minus u to the whole square, उसनों बाद सारे आप जड़ी स्केरिंग है तो आप उपन करांगे उपन करांगे उपन करांगे तो बाद loss in energy आजएगा, loss in kinetic energy delta t is equals to 1 minus ed square into m1, m2 into u1 minus u to the whole square upon 2 into m1 plus m2 ये तो ड़ी कोल आगे है expression loss of kinetic energy during an elastic and perfectly in elastic collision of two bodies, उसनों बाद अगर collision elastic then elastic दे लाई ed value अपा one substitute करांगे इस question दे विच, then delta t d value आजएगी 0, ये नो one पुट करांगे delta t r e 0 means elastic collision दे विच कोई भी जड़ा energy दा loss है kinetic energy दा loss और नहीं कर कर रहे है अगर परफेक्टरी इनी लास्ट विच कोलीजन है और जे ले इनो e नो 0 पुट करांगे then delta t d value आजएगी m1, m2 upon 2, m1 plus m2 into u1 minus u to the whole square और स्थो बाद अगर target body है गी है और rest दे उपरे, then u2 नो 0 पुट करांगे then delta t d value आजएगी m1, m2 into u1 square upon 2 into m1 plus m2 square square नहीं आया, sorry delta t d value आजए m1, m2 into u1 square upon 2 into m1 plus m2